हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra ki rasoi में। गाइस आज हम फिर से अमेजिंग अमेजिंग सी रेसिपी लेकर के आए हैं, यानी थ्री थ्री प्रकार के पराठे, जो कि लास्ट में जो paratha है वो बहुत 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 टेस्टी वाला है, जो कि बच्चों को गारंटेड है कि आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, जो कि ये आप देख रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं एकदम अमेजिंग अमेजिंग से ये तीन रेसिपीज़ एक ही वीडियो में, यानी पराठे की रेसिपी है। क्योंकि आप लोगों को पता है कि बच्चों को स्कूल, बच्चों के स्कूल अब खुलने वाले हैं, ठीक है, बच्चों के स्कूल बिल्कुल खुलने वाले हैं। आप तीन या चार तारीख से खुल जाएंगे सबके ही बच्चों के स्कूल, तो उनको रोज़ रोज़ क्या नया नाश्ता दें, क्योंकि एक नाश्ता बच्चे ले जाके थक जाते हैं, उनका खाने का मन नहीं होता है, तो हेल्दी टेस्टी कौन सा नाश्ता दें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अपना पहला, पहली रेसिपी। तो ये हमने एक बाउल आटा ले लिया है, ये देख सकते हैं आप। तो इसे हम क्या करेंगे, स्ट्रेनर से छान लेंगे, जैसा कि हमेशा आप छानते हैं आटे को। अगर आटा छान कर रखते हो तो वो ले लें। और एक बाउल हमने आटा ले लिया है, एक बाउल बेसन ले लिया है। ये आज हम बेसन के पराठे बनाएंगे, इस बेसन के स्टफ पराठे। तो ये दोनों ही बैटर को छान लेना है, क्योंकि देखिए बेसन में कोई लस नहीं होता, इस वजह से हमको आटा डालना जरूरी है। तो इसमें नमक डाल देंगे, हींग डाल देंगे, क्योंकि बेसन की चीज़ बना रहे हैं तो हींग जरूर डालना है। दो पिंच हमने हींग डाल दी है। और अब इसमें हम मोयन के लिए डाल देंगे घी, या आप जिसमें भी बनाते हो अपने बच्चों के लिए नाश्ता वो डाल देंगे। इस तरह से मैश करेंगे अच्छे से। देखिए अब इसमें हम पानी डालकर डो लगा लेंगे। अगर आप अजवाइन डालना पसंद करते हो तो डाल लीजिएगा, क्योंकि इस समय गर्मी है तो हम अजवाइन नहीं ऐड कर रहे हैं। देखिए हमने डो लगा लिया है अच्छे से, सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है इस तरह से। और हल्का सा ऑयल लगा करके रख देना है, जिससे कि पंद्रह मिनट के लिए जो सेट हो जाए आटा हमारा। तो ये ले लेना है अपना एक पैन, उसमें ऑयल डाल देना है, जीरा डाल देना है, हाफ स्पून हींग डाल देनी है। ये हम स्टफिंग बना रहे हैं पराठे में भरने के लिए। तो ये आलू हमने ग्रेट करके ले लिए हैं, क्योंकि हमें इसमें गांठें नहीं चाहिए इसलिए। तो ये इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। ये मसाला नमक हमने भी अपने चैनल पर बताया हुआ है मसाला नमक कैसे बनाते हैं, तो ये वही मसाला नमक है। और डाल देंगे गरम मसाला, इससे ज़्यादा कोई भी चीज़ नहीं ऐड करेंगे हम। तो ये देख सकते हैं इस तरह से करते हुए हम फ्राई कर लेंगे और इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। आप अगर सिंपल नहीं फ्राई करना चाहते तो आप बिना फ्राई करे हुए भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से ये देखिए, इस तरह से करते हुए आप इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये प्रोसेस आप रात में ही करके रख सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला और गरम मसाला। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी धनिया, हमारे पास ड्राई धनिया रखी हुई थी तो वो ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी भी आप ऐड कर सकती हैं खुशबू के लिए। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इस तरह से। आप डो ले लेंगे, अपने डो को हम जितने भी पराठे बनाने, देखिए हम ज़्यादा नहीं बनाएंगे, दो बच्चे हैं, दोनों बच्चों के लिए नाश्ता बना रहे हैं, तो हमने चार लोइयाँ कट कर ली हैं। और देखिए हल्का सा ऑयल लगाते हुए हम इसे बेल लेंगे। आप जितना बड़ा आप चाहें उतना बड़ा paratha बेल सकती हैं। ये देखिए इस तरह से। तो क्या करना है आगे देखिए, देखिए छोड़ कर मत जाइएगा, क्योंकि लास्ट तक पता चलेगा आपको कि क्या है। तो ये देखिए एक हमने मीडियम साइज का paratha बेल लिया है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है इसको।
आप पतला भी बेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो खस्तापन आएगा हल्के से मोटे में तो वो बहुत ज़्यादा पतले में नहीं आता है। तो इसी तरह की हम पूड़ियाँ बेल कर रख लेंगे पराठे के आकार की गोल गोल। अब ये देखिए हमने बेल कर रख ली है और हम अपना स्टफिंग ले लेंगे और इस तरह से देखिए इसमें भरेंगे। ये देखिए ये भरना भी आसान होता है, इजी होता है, तो आप आसानी से भर सकती हैं इस तरह से। ये देखिए अब इसके ऊपर देखिए चौकोर भाग, तो हमें चौकोर बनाना है paratha, इसलिए हमने चौकोर तरह से कर लिया है। अब इसे पर हम जो दूसरी लोई बना करके रखी थी, बेल कर रखी थी पूरी तरह, उसको हम लगा करके चिपका देंगे अच्छे से और इस तरह से देखिए प्रेस करते हुए अच्छे से चिपका देंगे इस तरह से। अब नाइफ ले लेना है, इसको आसपास से कट कर देना है चौकोर शेप देने के लिए। आप तिकोना भी बना सकती हैं, गोल भी बना सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हमने थोड़ा सा बच्चों को क्या एक ही तरह का नाश्ता नहीं पसंद आता है, इस वजह से थोड़ा सा शेप बदल दिया है, बस उतने में ही बच्चे खुश हो जाते हैं। तो ये जो कटा हुआ निकला हुआ है भाग, उसको आप रख लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ख़राब नहीं होगा। आगे जब दोबारा बनाएंगे पराठे तो वो इसे यूज़ कर सकती हैं। तो ये देखिए अच्छे से बन गया है। ये देखिए एक जैसा बना बना लिया है इसे। अब इसे रख लेंगे इस तरह से, हल्का सा हाथ से दबा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, और रख लेंगे। इसी तरह से हम सारे के सारे पराठे बना करके तैयार कर लेंगे। जो ओपन होता है उसको इस तरह से हम हाथ से दबा देंगे। ये देखिए तो क्या होगा, ये अच्छे से स्टफ हो जाएगा। आप देखिए हमने सारे बेल कर रख लिए, हमने कढ़ाई ले ली, कढ़ाई में ही हम सेक लेंगे। हाँ, तवा आप चाहते हो तो तवा भी रख सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से देखिए कढ़ाई में हम डाल देंगे paratha, और जैसा एक ही बार में हमने ऑयल एक ही बार में डाल दिया, बार बार लगाने का झंझट नहीं है। तो इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे, उलटते पलटते दोबारा आपको ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए कढ़ाई में डाला हुआ है। ये देखिए हल्का सा ऑयल। अब इस तरह से हम अच्छे से क्रिस्पी सेक लेंगे दबाते हुए, और आप चाहते हैं तो तवे पर भी सेक सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए अच्छे से सेक गया है। अब क्या है, इसका ऑयल निकाल देंगे और पराठे को बाहर रख लेंगे। बस बच्चे ये खाकर खुश हो जाएंगे। एक तो सबसे बड़ा बड़ी बात यह है कि ये हेल्दी बहुत है क्योंकि बेसन का यूज़ किया हुआ है, और दूसरी बात यह है कि आलू वगैरह भरे हुए हैं, सभी बच्चों को आलू ज़्यादा पसंद आता है खाने में, तो आप इस तरह से करके दे सकती हैं। तो हम सारे पराठे इसी तरह से सेक लेंगे। और ये देखिए ऑयल में भी ऑयल हो रह गया था तो वो सारे पराठे इसी तरह से सेक लें। तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, यूनिक चौकोर आकार के पराठे। तो बस अब इसे कट करिए बच्चों के लिए। ये देखिए इस तरह से अगर आप थोड़ा सा तिरछा करके कट कर देंगे ना बच्चों के लिए, तो बच्चों को क्या लगेगा कि ये सैंडविच है और वो बहुत अच्छे से खा लेंगे। तो सैंडविच आकार का paratha, I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चलिए ये रेसिपी देखने के बाद अब नेक्स्ट रेसिपी देखते हैं जो कि वो बहुत ज़्यादा हेल्दी है। इस तरह से देखिए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सी रेसिपी अच्छी लगेगी। तो ये देखिए बीन्स ले लिए हैं, आपके पास बीन्स, लोबिया या बच्चों को जो भी आप सब्जी खिलाना चाहती हैं वो सब्जी आप ले सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से आप मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। तो देखिए हमने पीस लिया है। अब इसमें ये चॉप करा हुआ टमाटर डाल देंगे, मिर्च डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। हरी मिर्च भी डाल दी है, थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे इसमें, देखिए, जिससे कि पीसने में थोड़ा सा आसानी हो। तो ये आसानी से पीस लेंगे। ये देखिए पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, ये आप देख, आप आगे देख लीजिए। इस तरह से हम ले लेंगे अपना आटा, उसमें अजवाइन डाल देंगे दो चुटकी, थोड़ा सा इसमें अजवाइन का फ्लेवर अच्छा लगने लगेगा। नमक डाल दिया है टेस्ट के हिसाब से, और मिर्च तो हमने हरी पीस ली थी सब्जी में ही। तो अब क्या है, लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा तीखा करने के लिए हल्का सा, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे हम क्योंकि बच्चों के लिए बना रहे हैं। तो अब देखिए गरम मसाला, चाट मसाला, और आप चाहें तो हल्दी पाउडर भी ऐड कर सकती हैं, लेकिन हम हल्दी पाउडर नहीं ऐड कर रहे हैं, हींग ऐड कर दी है। चलिए जो सब्जी पीस कर रखी थी बस उसको ऐड कर देंगे, क्योंकि बच्चे हरी सब्जियां खाने में थोड़ा सा आनाकानी करते हैं, तो हम इस तरह से यूज़ कर सकती हैं। तो देखिए अब हम इसका डो लगा लेंगे। तो इसका भी सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं लगाना है, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम, मतलब अगर आप हार्ड डो लगाते हैं तो पराठे थोड़ा सा हार्ड होते हैं, हमको इसका paratha सॉफ्ट रखना है। तो देखिए बिल्कुल थोड़ा सा थोड़ा सा पानी लगेगा, बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि हमारी सब्जी भी पानी, मतलब सब्जी में भी पानी था, तो जिस हिसाब से आपका डो लग जाए बस उतना ही पानी लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। तो हमको इसमें पानी ज़्यादा नहीं लगा था, दो से तीन स्पून ही पानी लगा हुआ है, क्योंकि सब्जी सब्जी जो हमने पीसी थी वो उस प्यूरी फॉर्म में थी, ठीक है, सूखी नहीं थी इस वजह से। तो देखिए डो लग करके तैयार हो जाएगा अच्छे से। तो ये देखिए इसको अच्छे से मसल लेंगे और सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए, अब देखिए आप देख सकते हैं पानी बहुत थोड़ा सा लगा है, पूरा फुल बाउल लिया था मगर उसमें से दो से तीन स्पून ही लगा है, ज़्यादा नहीं लगा है, बहुत ज़्यादा नहीं लगा है। तो इसको क्या करेंगे, इसमें भी थोड़ा सा हल्का सा ऑयल लगा देंगे। ऑयल लगाने से क्या होता है ना, हमारा जो डो होता है वो सूखता नहीं है, उसमें पपड़ी नहीं पड़ती है, तो इस वजह से ऑयल लगा कर हम इसे पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। देखिए पराठों के लिए या रोटी के लिए, चपाती के लिए, किसी चीज़ के लिए भी अगर आप डो लगाते हैं तो उसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर ज़रूर रखें, जिससे कि उसमें एक लोच आ जाती है। paratha, रोटी, पूड़ी कुछ भी हो वो बहुत अच्छे से बनता है। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमने डो को निकाल लिया है। अब रोलर पर रोल करके बना लेंगे। देखिए इसमें कोई स्टफिंग करनी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये सिंपल। अब हम पराठे की तरह गोल भी बना सकते हैं, पराठे की तरह चौकोर भी बना सकते हैं। तो ये हम क्या करेंगे, गोल ही बनाएंगे, ये देख सकती हैं। तो इसको हम इस तरह से बेल कर सेक लेंगे, जैसे कि नॉर्मल पराठे सेके जाते हैं। तो देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट रहता है, ठीक है, आ, मतलब ये आटा जो है थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है, तो इसमें आपको सूखा आटा लगाना पड़ेगा बेलन के लिए, ताकि ये हमारे बेलन में और चौकी में चिपके नहीं। इस तरह से देखिए, तो आप इस तरह से करके आराम से बेल सकती हैं। ये देखिए कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत आसानी से। तो देखिए नॉर्मल साइज का हमने बेल लिया है। आप अगर चाहते हैं तो आप तिकोना भी बना सकते हैं।
तो अब तवे पर डालेंगे और गरम गरम सेक लेंगे, सेक कर खिलाएंगे। देखिए ये बच्चों को गरम ही गरम अच्छे लगते हैं, तो इस तरह से हम सेक लेंगे। देखिए भरे हुए पराठों में क्या होता है, स्टफ रहता है तो सॉफ्ट रहते हैं। ये पराठे भी सॉफ्ट रहते हैं मगर गरम गरम ज़्यादा खाने में बेस्ट लगते हैं। तो इनको आप गरम गरम बनाकर बच्चों को खिलाएं। ठंडे हो जाते हैं तो उनको गर्म करके दे सकती हैं। वैसे तो ठंडे भी बहुत बुरे नहीं लगते हैं, अच्छे लगते हैं खाने में, काफ़ी टेस्टी हो, हेल्दी होते हैं। बच्चे इस तरह से सब्जी, जो बच्चे आपकी सब्जी नहीं खाते हैं, आपके बच्चे उसी तरह से सब्जी खाने लगेंगे। देखिए ये वीडियो जब अब हमारी आगे, मतलब अभी तक वीडियो नहीं ला पा रहे थे, थोड़ी समस्या थी नेट वगैरह का, यहाँ थोड़ा सा बादल वगैरह की वजह से नेट वगैरह का था। अगर ऐसा कोई समस्या नहीं होती है बादल वगैरह की या नेट की, नेट का इशू नहीं होता है, तो हमारी अब पर डे यानी रेगुलर वीडियो आती रहेंगी सभी चैनलों पर। तो ये देखिए paratha सिक कर तैयार हो चुका है। सब तरफ से देख सकते हैं कितना अच्छे से सिका हुआ है, कहीं से भी कच्चा नहीं लग रहा होगा, बहुत अच्छे से बहुत टेस्टी paratha बनकर तैयार हो गया है। अब इसे आप चाहें अचार के साथ खाएं या सब्जी के साथ खाएं या जैसे भी आप खाना चाहें खाएं, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी लगता है। आप देख सकती हैं कहीं से भी कच्चा या अजीब सा नहीं लग रहा होगा। तो ये देखिए इसी तरह से हम सारे पराठे सेंक करके रख लेंगे। तो ये देखिए इसमें आप तवे पर सेंक सकती हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह से घुमाते फिराते बस हर तरफ से, जहाँ पर आपको लगे सेक नहीं रहा है वहाँ पर हल्का सा दबा दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा ये पराठे फूलते नहीं हैं, अगर आप तिकोना बनाएंगे तो भले फूल जाएं, वरना ये फूलेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें जो सब्जी डाली हुई है वो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होती है, तो जिसकी वजह से अगर कहीं से फूलने भी लगता है तो वो सब्जी की वजह से paratha फूट जाता है। बस इतना ही प्रॉब्लम होती है। हालांकि paratha हमारा बहुत सुंदर बहुत टेस्टी बनता है। देखिए चार पराठे बनकर के तैयार हो गए हैं और देखिए सॉफ्ट कितने हैं, आप देख ही सकते हैं, तोड़ने से ही लग रहा होगा। I hope आपको ये रेसिपी भी अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट रेसिपी जो सबसे अमेजिंग रेसिपी है, जिसको बच्चे बिल्कुल मना कर ही नहीं सकते हैं, जिनको मीठा पसंद है उनको तो ये paratha बहुत ज़्यादा पसंद होने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं कि ये पराठे हमारे कैसे बने। तो देखिए हमने ले लिया है आटा, फिर से वही एक बाउल के करीब आटा ले लिया है। तो इसको नॉर्मल डो लगाएंगे। तो कैसे डो लगाना है ये देखिए, इसका आप डो नॉर्मल कुछ भी इसमें आटे में नहीं लगाना है, डालना है ना नमक ना ऑयल, कुछ भी नहीं, सिंपल डो लगा लेना है। लेकिन इसका डो हल्का सा लूज लगेगा, यानी टाइट बिल्कुल नहीं लगेगा। अगर आप टाइट बनाते हैं डो इसका तो ये paratha बिल्कुल नहीं बना पाएंगे। तो इसको आपको लूज ही बनाना है, यानी गीला ही बनाना है आटा इसका। ये देखिए, देखिए देख सकते हैं हमारे गूंथने के हिसाब से ही आपको दिख रहा होगा कि ये कैसा लग रहा है। तो बस इसी हिसाब से आपको पानी लगाते हुए गूंथ लेना है। उसके बाद में आप ऊपर कोटिंग कर दीजिए ऑयल की या घी की, जिससे भी आप बनाते हो। तो हल्की सी कोटिंग कर देंगे, पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे सेट होने के लिए आटे को। उसके बाद में बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुका है। चलिए अब नेक्स्ट ट्रिक देखते हैं।
कि नेक्स्ट क्या बनाना है। अब ये ले लेना है शुगर। तो ये देख सकते हैं शुगर वही चीनी नॉर्मल जो हम घर में बनाते हैं, मतलब चाय वगैरह बनाते हैं, खाते हैं, वही चीनी ले ली है जिसको हमने मिक्सी से पीस लिया है। आप चाहते हैं तो साबुत चीनी भी इसमें डाल सकते हैं, मगर क्या होता है ना कि साबुत चीनी वो paratha बेलते समय जो होता है वो paratha फट जाएगा। तो आप अगर पिसी हुई चीनी लेंगे तो वो फटेगा नहीं। तो इस तरह से लोई लेंगे, लोई को बढ़ा लेंगे थोड़ा सा, इस तरह से एक स्पून के करीब इसमें चीनी रख देंगे, पाउडर चीनी का, तो बहुत टेस्टी बन जाता है। ये देखिए इस तरह से। तो प्लीज़ जिसको जिसको भी हमारे इनमें से तीन पराठों में से कोई एक भी paratha आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करके उस पराठे का आप नाम लिख दीजिएगा, यानी सब्जी वाला paratha या आलू स्टफ paratha या फिर ये चीनी स्टफ paratha, आप आराम से लिख सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए हमने चीनी भर ली है। अब इस तरह से हम हाथे से ही रोल करते हुए बढ़ा लेंगे, इस तरह से करते हुए, जिससे कि हमें बेलना ना पड़े। तो आप इसको इसी तरह से भी बना सकती हैं। ये देखिए, तो ये देख सकती हैं बन गया है। अब नेक्स्ट paratha हम बेल कर भी दिखाएंगे, तो इसको हम इसमें रख देंगे इस तरह से। और देखिए नेक्स्ट पराठे में क्या करेंगे, फिर से एक बार देख लीजिए, इस तरह से लोई बना लेंगे हम और उसके बाद में हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे क्योंकि ये गीला होने की वजह से चिपकता है हाथों में। और अब इस तरह से करते हुए लोई को बढ़ा लेंगे। ये देखिए अब ये बढ़ गई है लोई, तो उसमें एक स्पून के करीब या जितना भी आप भर पाए आसानी से उतना आप चीनी भर दें इस तरह से। ये देखिए इस तरह से आप इसको बंद कर देंगे, स्टफ कर देंगे इस तरह से अच्छे से, जैसे आलू की कचौड़ियाँ वगैरह भरते हैं बस उसी तरह से। अब ये देखिए इसमें क्या करेंगे, आप सूखा आटा डस्ट कर लेंगे, यानी ये देखिए इस तरह से सूखा आटा लगा लेंगे। और उसके बाद में आप आराम से ये देखिए बेल लेंगे इस तरह से। ये देखिए आसानी से कितना भी आप बड़ा बेलें कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि इसमें शुगर पिसी हुई है तो वो फटेगा भी नहीं paratha और काफ़ी अच्छे से बन जाएगा। अब आप देखेंगे लास्ट तक देखिएगा, लास्ट तक बने रहेगा, आप देखिएगा खुद देखेंगे, अमेजिंग करेंगे कि इतना ज़्यादा चाशनी होने के बावजूद भी आपका paratha फटेगा नहीं, बेकार नहीं हुआ। तो ये देखिए सारे पराठे बनाकर तैयार कर लिए हैं। चलिए अब इनको हम सेक कर दिखाते हैं। तो ये देखिए तवा रख लिया है अपना, वही सेम पराठे के लिए हमने अलग तवा रख रखा है। तो ये घी ले लेंगे, ये paratha घी में ज़्यादा बढ़िया लगता है तो घी ले लेंगे, घी लगा करके हम इसे सेंक लेंगे। देखिए जिस तरह से नॉर्मल paratha सेकते हैं बस उसी तरह से हम सेकेंगे। तो घी लगा दिया है और इस तरह से अब हम डाल देंगे paratha. देखिए घी की वजह से इसमें धुआं ज़्यादा आ रहा है। तो ये देखिए paratha डाल देंगे। paratha डालने के बाद इसको धीमी फ्लेम पर हम सेक लेंगे। धीमी फ्लेम पर सेकेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। बिल्कुल आपका ये paratha बिल्कुल इसके जूस बाहर नहीं निकलने वाला। और देखिए paratha फूल कर आएगा बिल्कुल अच्छे से। अगर आप साबुत चीनी भरते हैं यानी चीनी भरते हैं खाली तो वो फटने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, उससे तवा भी ख़राब हो जाता है, मगर इस तरह से भरने पर नहीं ख़राब होगा तवा। और देखिए कितना अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है हमारा paratha एक साइड से, और उसमें घी लगा देंगे इस तरह से और आप आसानी से पराठे को सेंक भी सकते हैं। तो देखिए बिल्कुल भी आपको दिख रहा है कहीं बिल्कुल paratha फूल गया है, ये देखिए, और चीनी बिल्कुल बाहर नहीं आ रही है। मगर अभी लास्ट तक देखिएगा कि जब हम इसके चीनी निकाल कर दिखाएंगे तो आप विश्वास नहीं करेंगे कि इतनी सारी चीनी, इतनी सारे शुगर और इतना ज़्यादा जूसी paratha बनकर तैयार होगा।
ये देख सकती हैं। तो इस तरह से एक स्ट्रेनर ले लेंगे, इस पर रख देंगे, जिससे कि हमारा paratha सोगी ना हो, यानी पसीजन जैसे कहीं थाली वगैरह पर रख देते हैं तो नीचे पानी बन जाता है, वो ना बने, इसकी वजह से स्ट्रेनर पे रखेंगे इस तरह से दूध छानने वाली छन्नी से। तो इस तरह से देखिए, ये देखिए सारे पराठे सेक लिए हैं। तो चलिए तोड़कर दिखाते हैं आपको इसका एकदम मैजिक कि मुंह में घुल जाएगा, आपके बच्चे बिल्कुल छीन छीन कर खाएंगे, इतना टेस्टी लगेगा। तो देखिए चलिए दिखाते हैं। देखिए थोड़ा सा हमने इसको डेकोरेट कर दिया है नारियल से, क्योंकि आप लोगों को दिखाना था, इस तरह से नारियल से हमने डेकोरेट कर दिया है। तो अभी आपको हम दिखाते हैं कि ये कैसे हमें यूज़ करना है। तो ये देखिए एकदम ठंडा होने के बाद भी ये बहुत जूसी, बहुत अमेजिंग रहेगा। इसके आगे आप जलेबी खाना भी भूल जाएंगे। अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ कमेंट करिएगा कि कौन सा paratha आपको सबसे बेस्ट लगा, ताकि हम उसी तरह के पराठे आप लोगों के लिए लेकर के आएँ, क्योंकि स्कूल बच्चों के खुल रहे हैं तो आप लोगों को पता होगा बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हर माँ को कि ऐसी कोई डिश लाएँ जो बच्चे खाएँ और आसानी से बन जाए। तो देखिएगा अभी इसमें ये देखिए इसके अंदर कितनी ज़्यादा कितना ज़्यादा जूस और कितनी ज़्यादा चाशनी भरी पड़ी हुई है। देखिए ये देखिए हम डाल रहे हैं प्लेट में, आप देख सकती हैं। ये देखिए कितनी सारा कितनी सारी चाशनी भरी थी। अगर आपको पसंद आई हो वीडियो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।